नमस्कार। आज मैं आपको एक बहुत ही मज़ेदार कहानी सुनाने जा रही हूँ। प्राचीन काल में आर्यवर्त देश में एक राजा राज्य करते थे। राजा बहुत ही धर्मात्मा थे। वह भगवान विष्णु के परम भक्त थे। यहाँ तक कि उनकी रानी भी भगवान विष्णु की बहुत ही पूजा अर्चना किया करती थी। राजा की एक बहुत ही सुंदर राजकुमारी थी। राजकुमारी भी श्री हर के भजन में लगी रहती थी। राजा बहुत ही प्रजापालक थे, लेकिन राजा की प्रजा को एक बहुत बड़ा कष्ट था। राजा के राज्य में ही एक बहुत खूंखार राक्षस रहता था। वह लोगों को मारकर खा जाता था, जिस कारण प्रजा बहुत दुखी रहती थी। राजा की राजकुमारी बहुत सुंदर थी। राजकुमारी की सुंदरता के चर्चे नगर नगर में होने लगे। राजकुमारी से सभी राजकुमार विवाह करना चाहते थे। जब राक्षस ने राजकुमारी के बारे में सुना तो वह राजा के महल में आ गया और राजकुमारी को उठा ले गया। राजा कुछ भी नहीं कर पाए। राक्षस राजकुमारी को अपनी गुफा में ले गया। गुफा में ले जाकर राक्षस ने राजकुमारी से कहा, मैंने तुम्हारी बहुत प्रशंसा सुनी है, लेकिन जितनी प्रशंसा सुनी थी, तुम तो उससे भी ज़्यादा खूबसूरत हो। मैं अब तुमसे विवाह करूँगा, तुम विवाह के लिए तैयार हो जाओ। तब राजकुमारी ने भगवान विष्णु से प्रार्थना की कि हे प्रभु, अब आप ही मेरी रक्षा करो। तब राजकुमारी ने राक्षस से कहा, मेरा भगवान विष्णु का व्रत चल रहा है। जब मेरा यह व्रत पूर्ण हो जाए, तब तुम मुझसे विवाह कर लेना। राक्षस राजकुमारी की बात से सहमत हो गया और उसने कहा, ठीक है राजकुमारी, जब तुम्हारा व्रत पूर्ण हो जाए तो तुम मुझे बता देना, मैं तुमसे विवाह कर लूँगा। इसके बाद राक्षस राजकुमारी के लिए खाने को बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ लेकर आता था और राजकुमारी की विराट सेवा करता था। राजकुमारी की राज्य के पास ही दूसरा राज्य था। उसके राजा के तीन पुत्र थे। सबसे बड़ा पुत्र बहुत ही धर्मात्मा था, जबकि दो पुत्र दुष्ट प्रवृत्ति के थे। उन्होंने अपने बड़े भाई को राज्य से निकाल दिया और स्वयं राजा बन गए। बड़ा पुत्र अपने घोड़े पर सवार होकर राज्य से बाहर निकल गया। जब राजकुमार अपने घोड़े से जा रहा था तो उस रास्ते में एक पीपल का पेड़ दिखाई देता है। राजकुमार सोचता है, क्यों ना यहाँ विश्राम कर लिया जाए, तब आगे चलेंगे। राजकुमार उस पीपल के वृक्ष के नीचे विश्राम करने लगे। राजकुमार का नाम महेंद्र था। उसी पीपल के वृक्ष पर एक बंदर रहता था। बंदर ने देखा कि राजकुमार महेंद्र बहुत दुखी हैं और भूखे भी हैं, तो वह बंदर राजकुमार के पास आता है और पास आकर कुछ चने राजकुमार को खाने को देता है।
और राजकुमार से कहता है, लो यह चने खा लो, तुम्हें बहुत भूख लगी है। राजकुमार उस बंदर की बात सुनकर बहुत हैरान होते हैं। राजकुमार ने देखा कि यह बंदर कैसे बोल सकता है। राजकुमार महेंद्र डर गए, कहीं यह कोई राक्षस या मायावी तो नहीं है। राजकुमार ने शीघ्र ही उस बंदर के चने खा लिए और चने खाकर राजकुमार सोचने लगे कि यहाँ से निकल जाऊँ, पता नहीं यह कौन है और मेरे साथ क्या करेगा। जैसे ही राजकुमार चलने लगते हैं, बंदर कहता है, राजकुमार मुझे अपने घोड़े पर बैठा लो। अब राजकुमार महेंद्र असमंजस में पड़ गए। मैं तो इस बंदर से पीछा छुड़ाना चाह रहा था, तो मेरे ये तो मेरे साथ ही चलने को कह रहा है, अब मैं क्या करूँ? तब राजकुमार महेंद्र बहाना बनाते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे वजन से मेरा घोड़ा मर जाएगा, मैं तुम्हें घोड़े पर नहीं बैठा सकता। इस पर बंदर कहता है, अगर तुम मुझे घोड़े पर नहीं बैठाओगे तो मेरे चने वापस कर दो। अब राजकुमार के आगे विकट स्थिति थी। राजकुमार चने तो खा चुके थे। अब राजकुमार बंदर को चने लौटाएँ तो कैसे लौटाएँ? लेकिन बंदर ने फिर कहा कि अगर मुझे घोड़े पर नहीं बिठाते तो मेरे चने वापस कर दो। अब राजकुमार महेंद्र के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। राजकुमार ने कहा, ठीक है, तुम मेरे घोड़े पर बैठ जाओ। फिर दोनों घोड़े पर बैठकर जाने लगे। रास्ते में चलते चलते उनको एक औरत दिखाई देती है। वह दही बेच रही होती है। तब बंदर कहता है, राजकुमार अगर तुम कहो तो मैं इसका दही ले आऊँ। तब राजकुमार कहते हैं, वह तुमको मारकर भगा देगी, तुम खुद भी पिटोगे और मुझे भी पिटवाओगे। तब बंदर कहता है, राजकुमार तुम मुझे जाने नहीं देते हो, तो मेरे चने दे दो। तब राजकुमार कहते हैं, जाओ ले आओ दही। बंदर उस औरत के पास जाता है और उस पर दांत और उसे दांत दिखाकर डरा देता है। औरत डरकर भाग जाती है। बंदर उस औरत का दही का बर्तन ले आता है जिसमें दही भरा होता है। बंदर दही लाकर राजा से बोलता है, राजकुमार दही रख लो। राजकुमार कहते हैं, मेरा घोड़ा मर जाएगा। तब बंदर कहता है, अगर तुम दही नहीं रखते तो मेरे चने वापस कर दो। अब राजकुमार करे तो क्या करे, उनकी मजबूरी थी, उनको दही रखना पड़ा। फिर दोनों घोड़े पर बैठकर आगे बढ़ने लगे। आगे रास्ते में उनको एक आदमी मिला जो अपना सुअर चला रहा था। बंदर कहता है, राजकुमार मुझे सुअर के बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं, अगर तुम कहो तो मैं ले आऊँ। तब राजकुमार ने कहा, उसके हाथ में डंडा देख रहे हो, उसी से तुमको मारेगा। तो बंदर कहता है कि अगर तुम मुझे नहीं जाने देते तो मेरे चने लौटा दो। राजकुमार ने कहा, जाओ ले आओ।
बंदर उस आदमी के पास जाकर चिल्ला पड़ता है। आदमी डरकर भाग जाता है। बंदर उसमें से एक बच्चा ले आता है और राजकुमार को देता है और कहता है, इसको अपनी घोड़ी पर रख लो। राजकुमार कहते हैं, मेरा घोड़ा मर जाएगा। तब बंदर कहता है, अगर नहीं रखते हो तो मेरे चने दे दो। राजकुमार कहते हैं, ठीक है, रख लो। फिर दोनों घोड़ी पर बैठकर आगे चल देते हैं। चलते चलते उनको एक किसान मिलता है जो अपने खेत में पानी लगा रहा होता है। राजकुमार उसके पास जाते हैं और पानी पीते हैं। राजकुमार लौटकर आते हैं तो बंदर कहता है कि उस किसान के पास पहना कितना अच्छा है और जिससे यह पानी भर रहा है उसकी चक्री कितनी अच्छी है। तुम कहो तो मैं उसे ले आऊँ। तब राजकुमार महेंद्र ने कहा, तुमको उसी डंडे से मारेगा, फिर तुम रोते हुए मेरे पास मत आना। बंदर कहता है, अगर तुम मुझे नहीं जाने देते तो मेरे चने वापस कर दो। राजकुमार ने कहा, ठीक है, जाओ ले आओ। बंदर उस किसान के पास जाता है और उस पर दांत दिखाकर चिल्लाने लगता है। किसान डरकर भाग जाता है। वह बंदर उसका पैना और चक्री उठा लाता है और राजकुमार से कहता है कि इन्हें अपने घोड़े पर रख लो। राजकुमार फिर से कहते हैं कि नहीं, मेरा घोड़ा मर जाएगा। तब बंदर फिर से कहता है कि अगर नहीं रखते हो तो मेरे चने वापस दे दो। राजकुमार बहुत बड़े चक्कर में फंस चुके थे। कहते हैं, ठीक है, रख लो। चलते चलते दोनों उसी राक्षस की गुफा के पास पहुँचते हैं, जिस गुफा में राजकुमारी रहती थी। इधर रात भी हो गई थी। तब बंदर ने कहा, राजकुमार, क्यों ना हम इसी गुफा में रुकें? तब राजकुमार ने कहा, पता नहीं किसकी गुफा है, कोई भी हो सकता है, हम दोनों को मार डालेगा, यहाँ नहीं रुक सकते, कहीं दूसरी जगह रुकेंगे। तो बंदर फिर से वही बात कहता है कि हम यहीं रुकेंगे, नहीं तो मेरे चने दे दो। अब राजकुमार के पास कोई दूसरा विकल्प नहीं था। राजकुमार, ठीक है, जो होगा देखा जाएगा, चलो चलते हैं। इधर राक्षस गुफा से बाहर गया हुआ था। जब राजकुमार गुफा में आता है और राजकुमारी को देखता है तो मन में सोचता है, कितनी अच्छी लड़की है, यह यहाँ क्या कर रही है। राजकुमारी राजकुमार को देखकर कहती है, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो? राजकुमार कहता है, मैं यहाँ से जा रहा था, रात हो गई है, क्या मैं यहाँ ठहर सकता हूँ? तब राजकुमारी ने कहा, इस गुफा का मालिक एक राक्षस है, अभी वह बाहर गया है, जब तक वह नहीं आता तब तक तुम यहाँ रह सकते हो। राजकुमारी कहती है, तुम उधर दूर जाकर रहना, अगर राक्षस आए तब भी बाहर मत निकलना, नहीं तो वह तुम्हें मार डालेगा। फिर राजकुमारी राजकुमार को खाने को भोजन देती है। रात हो जाती है तो राक्षस गुफा में आता है। वह राजकुमारी से पूछता है, कोई आया तो नहीं? राजकुमारी कहती है, नहीं, कोई नहीं आया। तो राक्षस कहता है कि ठीक है, और राक्षस सोने चला जाता है। राक्षस जैसे ही सोने वाला होता है, उसे मनुष्य की महक आती है और वह राजकुमार के पास पहुँच जाता है। अंधेरा होता है। अंधेरे में ही राजकुमार से राक्षस पूछता है, कौन है तू? राजकुमार डर से कुछ नहीं कहता। राक्षस फिर पूछता है, कौन है तू? तब बंदर कहता है, तू कौन है? तब राक्षस कहता है, मैं हूँ दानव। इस पर बंदर कहता है, मैं हूँ महादानव। तब राक्षस कहता है तो आजा, मुझसे युद्ध कर। तब बंदर कहता है, तू मुझसे युद्ध नहीं जीत पाएगा। पहले तू मेरे हथियार तो देख ले, मैं कितना ताकतवर हूँ। तब राक्षस कहता है अच्छा दिखा तू अपने हथियार। तब बंदर दही का बर्तन फेंक देता है और अच्छे से कहता है, देख ले, यह है मेरे मुँह की खखार। फिर बंदर सुअर का बच्चा फेंकता है और राक्षस से कहता है, यह देख मेरे बालों का जुआ, यह देख मेरे बालों का डींगर। इसके बाद बंदर किसान की चक्री फेंकता है और कहता है, देख, यह मेरी करधनी की चक्री। राक्षस इन सब चीज़ों को देखता है और सोचता है, जब इसे सर का डींगर इतना बड़ा है, इसकी करधनी की चक्री इतनी बड़ी है तो यह खुद कितना बड़ा होगा। सच में यह तो महादानव है। राक्षस सोचता है, शीघ्र ही यहाँ से भाग जाओ, नहीं तो यह मुझे मार डालेगा। इतना सोचकर राक्षस वहाँ से भाग जाता है। इसके बाद राजकुमार राजकुमारी को सारी बात बताता है और कहता है कि वह राक्षस भाग गया। फिर राजकुमारी उस राजकुमार के साथ अपने पिता के पास जाती है और अपने पिता से कहती है, इस राजकुमार ने ही मुझे बचाया है। फिर राजा उन दोनों राजकुमार और राजकुमारी का विवाह कर देते हैं और अपना राज्य उस राजकुमार को सौंपकर भगवान विष्णु की भक्ति में लग जाते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। धन्यवाद।